Good evening to all of you. सभी बच्चे जल्दी से वीडियो से जुड़ जाएं। बच्चों आ, मुझे पता है कि आपके माइंड में एक स्ट्रेस है रिजल्ट को लेकर, ठीक है, उसी पे हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। आ, वीडियो एक दो मिनट का होगा, जरूर देखिएगा, आपको एक सटीक डेट जो है वो पता चलेगा। कुछ वेबसाइट जो है आपका ऑफिशियल वेबसाइट उस पर भी चेंज हुआ है, उसको लेकर भी बात करेंगे ताकि आ, आपका रिजल्ट जो है वो कब तक आएगा, ठीक है। तो मैं बात करता हूं bihar polytechnic और paramedical, ये दोनों का जो रिजल्ट होता है वो एक ही बार जारी किया जाता है बोर्ड के द्वारा, और इसमें साथ में जो टेंथ का ड्रेसर कोर्स करते हैं उनका भी रिजल्ट एक ही बार जारी किया जाता है। रिजल्ट कहने का मतलब बच्चों रैंक कार्ड है ना, रिजल्ट कहने का मतलब आपका रैंक कार्ड आएगा जिसमें आपको पता चलेगा कि आपका कितना रैंक है, कैटेगरी से जनरल से आपका मार्क्स कितना है, ये चीज उसमें मेंशन किया रहेगा। उसके बाद आपको इस रैंक कार्ड के अनुसार आपको काउंसलिंग करवाना होगा और आपको उसके बाद कॉलेज अलॉट होगा। ये तो काउंसलिंग की बात है, हम लोग रिजल्ट को लेकर बात करने आ रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि सर वेबसाइट जो है, वेबसाइट में क्या चेंज हुआ है। देखिए आप स्क्रीन पे देखिएगा बच्चों, हाँ वेबसाइट है, ठीक है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। देखिए कुछ दिन पहले आईटीआई का रैंक कार्ड बोर्ड के द्वारा जारी किया गया था और कुछ दिन क्या आज आज ही जो है सुबह में यूजीईएसी का भी रैंक कार्ड जारी कर दिया गया है। ये जो BCECE बोर्ड है ये एक चीज का थोड़ी ना एग्जाम करवाता है, आईटीआई का भी करवाता है, paramedical का करवाता है, polytechnic का करवाता है, एमबीबीएस का काउंसलिंग हुआ, नीट वाला काउंसलिंग वो भी यही करवाएगा, ठीक है। तो इस पे बहुत सारा लोड है। तो रैंक कार्ड आईटीआई का रिलीज कर दिया गया है, आपसे पहले एग्जाम हुआ था। उसके बाद यूजीएससी क्या होता है आपको पता है, जो अंडर ग्रेजुएट इंजीनियरिंग वाला होता है, जो इंजीनियरिंग कॉलेज है बीटेक वाला, उसका पहले एग्जाम होता था, लेकिन अब उसका जो काउंसलिंग होता है बच्चों वो जेईई मेन का स्कोर पे होता है, ठीक है। तो उसका रैंक कार्ड जारी बोर्ड के द्वारा कर दिया गया है। तो अगला नंबर है आपका, तो जब आपका आएगा तो यहाँ पे rank card of polytechnic paramedical करके इस सेक्शन में आएगा और यहां से ही आप डाउनलोड करिएगा, ठीक। सर कब तक आएगा, ठीक है, उसी पे मैं बात करता हूं, ठीक है बच्चों। देखिए ये चीज आपको समझना होगा कि मैं भी आपको बताऊंगा वो एक्सपेक्टेड डेट बताऊंगा, लेकिन जो भी एक्सपेक्टेड डेट बताया जाता है वो रिसर्च करके बताया जाता है बच्चों। इतना अनुभव हम लोग के पास है कि जो डेट मैं बताऊंगा उससे मान के चलिए एक दो दिन आगे पीछे आपका रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हर एक चीज रिसर्च करके, ऐसा नहीं है कि जो भी यूट्यूब पे बोल रहे हैं, कुछ लोग तो बोल रहे थे कि दस तक ही आ जाएगा, दस तक नहीं आया, ठीक है। तो देखिए ये।
बात को समझिएगा, ठीक है, कि आपका जो रिजल्ट है वो मान के चलिए, मैं पिछला वीडियो में भी बताया था कि 15 से लेके 20 तक तो लेकर चलिए बच्चों, ठीक है, क्योंकि यूजी ईएससी का आज आया है तो दो चार दिन कम से कम एक सप्ताह लेकर चलो, एक सप्ताह के अंदर या एक सप्ताह के बाद, यानी मैक्सिमम अगर लिया जाए, मैक्सिमम मैं बात करूं तो 25 से पहले तक, 25 जुलाई से पहले तक आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा, ठीक है। रैंक कार्ड आपका आ जाएगा। उसके बाद काउंसलिंग, लोग निश्चिंत रहिएगा काउंसलिंग के लिए, बहुत ही अच्छे तरीका से काउंसलिंग हर एक स्टेप आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो इतना स्ट्रेस मत लो भाई, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले इंफॉर्मेशन के साथ। अब इधर उधर जाने की कोई जरूरत नहीं है, जो मैं डेट बोला हूं वो डेट याद रखिएगा। अगर कुछ भी इंफॉर्मेशन आता है तो वो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.